नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish zara hatke। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. Shivratri 8 मार्च 2024, एक ऐसा संयोग जब कुछ बहुत खास है, और ये खास तो कहने के लिए तीन चार सौ वर्षों में खास है, क्योंकि एक जैसी खगोलीय घटना कभी घटी ही नहीं, तो हम हजार वर्ष भी कह सकते हैं कि हजार वर्षों में ऐसा कुछ स्पेशल होने जा रहा है, जब शुक्र प्रदोष भी है। बाकी तो छोड़ दीजिए, मैं श्रवण नक्षत्र उठाता हूं। भगवान शिव ने चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारण किया है। भगवान भोलेनाथ का एक नाम चंद्रमौली भी है। बोलो भोलेनाथ सरकार की जय। एक स्पेशल मुहूर्त बन रहा है, सर्वार्थ सिद्ध संयोग भी है, जो सभी अर्थों को सिद्ध कर दे, ऐसा संयोग। श्रवण नक्षत्र मकर राशि में पड़ता है और इसके बाद नक्षत्र आता है धनिष्ठा। मंगल का नक्षत्र धनिष्ठा ये शक्ति है और शिव शक्ति के सानिध्य में होते हैं। बिना शक्ति के शिव नहीं और बिना शिव के शक्ति नहीं। और चंद्रमा ही रानी है, स्त्री संज्ञक है, शक्ति स्वरूपा है। तो ये संयोग जो बन रहा है 8 मार्च 2024 को, यह सैकड़ों वर्षों उपरांत बन रहा है। ऐसा संयोग जल्दी मिलता नहीं है। जब हम शनि, शिव, शक्ति तीनों का त्रिवेणीय संगम प्राप्त कर रहे हैं। ये सारी विशेषताएं हम मात्र इस वजह से बता रहे हैं जिससे आप लोग भगवान शिव की कृपा को सहजतापूर्वक प्राप्त कर लें, सहजतापूर्वक। और ये कृपा पाने का एक माध्यम बन रहा है हमारा jyotish disha कर्मकांड कार्यालय।
जहां पर सूर्योदय की प्रथम किरण के साथ पूजन, अर्चन, वंदन, रुद्राभिषेक, मंत्र जाप एवं निशीथ काल में तंत्रोक्त महायज्ञ का आयोजन होगा। मित्रों, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह लाभ पहुंचे, इसके लिए हमने विशेष नॉमिनल शुल्क रखा है मात्र इक्कीस सौ रुपए, जो कि एक बार आप इतवार बाजार में जाइए तो दो तीन हजार की तरकारी हो जाती है, सब्जी हो जाती है। हमारे अवध में तरकारी कहते हैं। हमारे शालीमार गार्डन राजेंद्र नगर में बुध बाजार लगता है और संडे बाजार लगता है, दोनों। संडे बाजार शायद हट गया अब तो, तो खैर जमाना बीत गया, नहीं जा पाते। मात्र इसी वजह से हमने रखा है इक्कीस सौ रुपये, जिससे ज्यादा से ज्यादा संख्या तक इस लाभ को हम पहुंचा सकें। हाँ, चूंकि ब्राह्मण रहेंगे, हम फ्री थोड़ी कर सकते हैं। फ्री पचा पाना ब्राह्मण की ऊर्जा को किसी के बस का थोड़ी है। ये बहुत गहरी चीज़ है, कभी इस पर भी मैं पूरा व्याख्यान दूंगा आप लोगों के समक्ष। ये समझ विकसित करना है कि यह मुहूर्त 8 मार्च 2024 महाशिवरात्रि का महाशुभ शुक्र प्रदोष मुहूर्त रेयरेस्ट ऑफ रेयर है। अब सोचिए, आपकी कुंडली में मंगल दूषित है। हमने अभी एक रील डाला था कि अगर मंगल पीड़ित है तो क्या-क्या होता है। आपके जीवन से कोर्ट कचहरी जाने का नाम ही नहीं लेता है। ऐसा दंड आपको मिलता है जो, जो गुनाह, जो जुर्म आपने किया ही नहीं, उसका भी दंड पा गए। बहुत सारे ऐसे आप लोगों में से लोग होंगे जिन्होंने इस प्रकार से दंड भोगा होगा जीवन में, नहीं किए, भोग लिया। परीक्षा दे रहे हैं, किसी ने नकल करके पर्ची आपके सीट के पास फेंक दी और आप रेस्टिकेट हो गए। अब बताइए ये क्या है? यही भोग होता है। कुछ गुनाह हो रहा, आप तमाशा देखने के लिए खड़े हुए, बाइक रोके, साइकिल रोके और पता चला कि पुलिस आई और आपको धर ले गई। ये क्या है? भोग है। ये तभी होगा मित्रों जब आपके जन्मांग का मंगल आपका पीड़ित होगा।
दूषित होगा। कर्ज छूटने का नाम ही न ले। हमारे पास कुछ केसेस ऐसे आए थे कि जुआ खेलने के लिए कर्ज उठा लिया, शेयर में लगाना था और उठाकर लगा दिए कि पचास हजार लेके लगा रहे हैं शेयर में और कल हम पचास हजार का एक लाख कर लेंगे और हम पचास वापस करेंगे, पचास प्रॉफिट में आ जाएगा। ये दिमाग लगाया और उधार ले लिया और हार गए और पता चला पचास हजार का ब्याज भर रहे हैं। बीमारी के लिए कर्ज ले लिया, बच्चे को पढ़ाने के लिए आईआईएम की फीस भरने के लिए चालीस लाख रुपए का कर्ज ले लिए, आठ से दस लाख रुपया पर ईयर का फीस लगता है आईआईएम में, और बच्चे का मन नहीं लगा, छोड़ के बीच में हम चला आया, अब जाओ जी भरो कर्जा भरो। विदेश भेजने के लिए कर्ज उठा लिए। तो इस प्रकार की स्थिति क्रिएट ही तब होती है जब हमारी कुंडली का मंगल पूरी तरह से दूषित होता है। ऐसे मंगल को आप आठ मार्च के दिन पूरी तरह से संतुलित कर सकते हैं और आपके दिमाग से जब इस प्रकार का मंगल शांत हो जाएगा, इस प्रकार के मंगल की वैदिक शांति हो जाती है, जो कि शास्त्रोक्त होता है कि हम गृह शांति वैदिक पूजा पाठ से कर सकते हैं, मंत्र जाप से कर सकते हैं। मंत्र जाप से वह ग्रह हमारा संतुलित होता है। जब इस प्रकार से आप करते हैं तो आपकी बुद्धि सही दिशा में लग जाती है। फिर आपके मन में ये विचार नहीं आएगा कि कर्जा लेकर के हम जुआ खेल लें, शेयर में ट्रेडिंग कर लें। फिर आपके मन में ये नहीं आएगा कि कर्जा लेकर के हम बच्चे का आईआईएम में एडमिशन कराएंगे। फिर आप सोचेंगे कि सामान्य सीट से वो सिलेक्शन हो जाए उसका कैट के थ्रू और वो पास हो जाएगा, अपने हिसाब से करेगा। पैसे से अगर करियर बनने लग जाता तो हर अमीर व्यक्ति का बच्चा आज एक लेवल पर होता। पैसे से करियर नहीं बनता, करियर भाग्य से बनता है। भाग्य में है, आपने श्रम किया, भाग्य वाला भाग्य में होता है तो किस्मत श्रम भी कराती है। आपने श्रम किया और आपका सिलेक्शन हो गया। बड़ी बात है ये, बहुत बड़ी बात मैं बता रहा हूं। तो ऐसा मंगल आठ मार्च को हम संतुलित कर सकते हैं। चंद्रमा को ले लीजिए, श्रवण नक्षत्र में चंद्रमा है, जन्मांक में चंद्रमा का पीड़ा, चंद्रमा का दोष सारे सुख छीन लेता है, आपके पास कोई सुख शेष नहीं बचता है। ऐसा चंद्रमा नीच में है, अनुराधा का है, ऐसा चंद्रमा, राहु के साथ बैठा चंद्रमा, अमावस को आपका रात में जन्म हुआ है ऐसा चंद्रमा, सूर्य चंद्र की युति है। अमावस की रात पैदाइश हो अगर, सूर्योदय सूर्यास्त के बीच की पैदाइश हो, छह बजे सूर्योदय हो रहा है प्रतिपदा का और आप शाम सुबह पाँच बजे पैदा हो रहे हैं, आपको लगेगा हम तो भोर में पैदा हुए ना, सूर्योदय के आसपास में चंद्रमा हट जाएगा, अमावस रहेगा जब तक सूर्योदय नहीं हुआ है। आप गाड़ी खरीदेंगे, गाड़ी बिक जाएगी आपकी, सुख नहीं है। एसी आपका कभी जीवन में एसी आपकी कभी घर में सही नहीं रहेगी, आए दिन एसी में कोई न कोई फॉल्ट आएगा, सुख नहीं है। ऐसा चंद्रमा 8 मार्च को इस प्रकार के चंद्रमा को भी हम संतुलित करने के लिए मंत्र जाप और हवन करवा रहे हैं। और शनि के बारे में तो हमने बहुत सारे व्याख्यान दिए हैं, बहुत सारे कार्यक्रम हमने किए हैं, लगभग बारह हजार के आसपास वीडियोस हमारे पड़े हुए हैं यूट्यूब पर। astrofriend santosh santoshi नाम से हमारा जो यूट्यूब चैनल है, सबसे अधिक वीडियोस हमारे वहाँ पर हैं। आप अगर हमें इस समय इंस्टाग्राम पे सुन रहे हैं, फेसबुक पे सुन रहे हैं, तो जाइए हमारे यूट्यूब चैनल पर और देखिए, आपके पास 15-20 मिनट है तो सर्च करिए शनि की पीड़ा संतोषी जी के नाम से, वीडियोस मिल जाएंगे। कनेक्ट करिए आप हमारे शोध, हमारे रिसर्चेस को कनेक्ट करिए, आप ऐसे मत मानिएगा। मैं इसीलिए टोटका शब्द नहीं लाता हूं, शोध लाता हूं। ज्योतिषी, ज्योतिष विज्ञान सतत शोध का विज्ञान है। शनि के विषय में हमने इतना विस्तार दिया है कि आप सोच नहीं सकते। हमारा प्रिय ग्रह है, आप देखिए एक बार, समझ में आएगा आपको कि आप कितने पानी में हैं। और इस प्रकार के शनि को भी शांत कर सकते हैं, क्योंकि ये 2024 है, 8 का अंक है और 8 मार्च को ये महाशिवरात्रि है। और शिव शनि का कनेक्शन बहुत डीप कनेक्शन है। शिवांश ही तो हैं, शिव का ही तो प्रताप है शनि में। सूर्यपुत्र शनि अगर आपने देखा होगा धारावाहिक तो आपको पता होगा, इस विषय में विस्तार से जानकारी होगी, आपको विस्तार से इसकी जानकारी होगी।
तो आप विस्तार इसको समझें, इसकी गहराई को समझें आप, ये है क्या चीज, इसकी समझ आपको रखनी होगी, इसका स्वरूप आपको समझना होगा। और इतने नॉमिनल, मतलब हमने सोचा था कि रखेंगे कुछ ठीक ठाक शुल्क, महंगाई का जमाना है, लेकिन पता नहीं कहाँ से वो प्रेरणा मिली कि हमने कहा नहीं, इस बार संख्या हम ज़्यादा से ज़्यादा आए, लोगों को लाभ हो, बस यह भाव लेकर के हमने एक आम व्यक्ति की पहुंच का हमने शुल्क रखा मात्र इक्कीस सौ। आप तुरंत रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, आपके पास अवसर कम है। हमारे कार्यालय के किसी भी नंबर पर आप शिवरात्रि यज्ञ लिख करके भेज दीजिए, आपको डिटेल भेज दिया जाएगा। आप फीस जमा करिए, रजिस्ट्रेशन करवाइए, बाकी एक फॉर्म दिया जाएगा उसको फिल करिए और आपकी बुकिंग हो जाएगी। बाकी हमारा, हमारा, हमारे जो स्टाफ हैं वो आपको फॉलोअप करेंगे और हर तरह से आपको मतलब किसी तरह की असुविधा नहीं होगी। आप आना चाहते हैं तो उसकी भी सुविधा है, उसकी भी जानकारी आप ले लीजिए। उसमें शुल्क थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा आपके ट्रीटमेंट के लिए, क्योंकि फिर हमें थोड़ा सा खर्चा बढ़ाना पड़ता है। माला, फूल, प्रसाद आदि का वो, वो आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, तो उसकी भी जानकारी आप ले लीजिएगा। लेकिन देर मत करिए, ऐसे अवसर बहुत भाग्य से मिलते हैं। परमात्मा ने आपको इस योग्य किया है। घर बैठे लाभ लेंगे। छुट्टी का दिन रहेगा आठ मार्च, नहीं है तो एक दिन का कैजुअल लीव लगाइए। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, प्राइवेट हैं तो भी आप प्रार्थना कर लीजिए कि भाई पूजन आदि करना है, व्रत रहेंगे तो इस प्रकार से हमें छुट्टी चाहिए। और आप छुट्टी लीजिए एक दिन का आठ मार्च का, और जरूर इस महानिशीथ तंत्रोक्त महायज्ञ में भाग लीजिए। शुक्रिया। भगवान शिव आप सबका सदैव कल्याण करें। नमस्कार। जय जय शिव शंभु।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप, व्यापार के लिए बुध ग्रहदीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी।
कर्ज कोर्ट विवाद, मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।